आपके पास vivo x100 है, x100 Pro है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग की सेटिंग कैसे कर सकते हैं फ़ोन में। कॉल रिकॉर्डिंग टर्न ऑन करने के लिए आप जाएंगे यहाँ पे डायलर पे, और यहाँ पे ना मैंने वीवो डायलर सेलेक्ट कर रखा है। इसमें यहाँ पे आपको दो डायलर मिल जाते हैं ऑलरेडी, एक तो आपका गूगल डायलर, एक वीवो डायलर। तो दोनों मैं बारी बारी से करके दिखाऊंगी। तो जैसे कि मान लो वीवो डायलर आपने खोल लिया, तो यहाँ पे आप थ्री डॉट पे गए, कॉल सेटिंग पे गए, कॉल रिकॉर्डिंग के ऑप्शन पे सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे कोई कॉल रिकॉर्डिंग अभी नहीं हो रही है, रिकॉर्ड ऑल कॉल आप ऑन कर देंगे, सारी की सारी कॉल रिकॉर्ड होगी। कस्टम कर देंगे, कस्टम पे क्लिक करके कुछ स्पेशल नंबर आप ऐड ऑन कर सकते हैं प्लस पे जाके कि इस इस पर्सन का कॉल रिकॉर्ड होना चाहिए जब भी इसकी कॉल आए तो या जाए, ठीक है। और कोई कॉल रिमूव करनी है तो यहाँ पे आप थ्री डॉट पे जाके सेलेक्ट करके सॉरी सेलेक्ट करके उसे डिलीट कर देंगे। तो अब इस पर्सन की कॉल रिकॉर्डिंग नहीं होगी जो हमने डिलीट कर दी, जो बचा है इसकी कॉल रिकॉर्डिंग होगी, ठीक है। ये हो गया कस्टम का ऑप्शन। इसके बाद कुछ नहीं, बैक कर लेंगे। अब जब भी इस पर्सन को आप कॉल लगाओगे ना तो कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई, ये देख सकते हैं, ये रही कॉल रिकॉर्डिंग। यहाँ से मैनुअली बंद कर सकते हैं, ठीक है। या इस टाइप से आप कॉल रिकॉर्डिंग इसकी कर सकते हैं। आप कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे प्ले करके सुन सकते हैं। बाकी सेव वगैरह करना है तो कर लेंगे। और किसी किसी फ़ोन में तो यहाँ पे आपका जो रिकॉर्डर होता है इसमें भी कॉल रिकॉर्डिंग आपकी शो करती है, या फिर आपके फाइल मैनेजर में, ठीक है। बाकी तो कॉल रिकॉर्डिंग मैंने आपको दिखा दी कहाँ से मिल जाएगी आपको। और यहाँ पे फाइल में जाओगे ना, ऑडियो में भी आपको मिल जाएगा, सुन लेंगे। ये रहा ऑडियो, ये रही कॉल रिकॉर्डिंग, ऐसे करके सुन लेंगे। अब बारी आ जाती है यहाँ पे, सॉरी, इसकी गूगल डायलर की। तो गूगल डायलर पे आप जब क्लिक करोगे तो इसको सेट एज डिफ़ॉल्ट करोगे तो अब ये वाला काम करना स्टार्ट कर देगा डायलर। कॉन्टैक्ट आपके सेम रहेंगे। अब इसमें आपको कॉल रिकॉर्डिंग चाहिए तो यहाँ कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, इसको आप ऑन कर लेंगे। अब यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का अनाउंसमेंट बंद करना है तो ये जो प्ले ऑडियो है ना, इसके ऑप्शन को ऑन रखेंगे तो आपका साउंड प्ले नहीं करेगा जब कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे तो। देख सकते हैं
Welcome to Jio.
ये हो गया कॉल रिकॉर्डिंग।
Hindi में जारी रखने के लिए एक दबाएं। To continue in English, press two. Punjabi ਵਿੱਚ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣ ਲਈ ਤਿੰਨ।
तो अभी हमने ना ये ऑन किया ना, तो कोई नंबर हमने आई थिंक सेलेक्ट नहीं कर रखा था, तो इस वजह से यहाँ पे ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग नहीं हो रही है।
हाँ ये अननोन नंबर को हमने ऑन कर रखा है ना, यहाँ पे आप कोई नंबर सेलेक्ट कर लोगे जो हमने सेव कर रखा है, सॉरी सेव नहीं, हाँ सेव, तो उसकी कॉल रिकॉर्डिंग करने के लिए नंबर पहले ऐड करना होता है, तब जब उस पर्सन को कॉल लगाओगे तो ऑटोमेटिक कॉल होगी, कॉल रिकॉर्डिंग होगी। तो देख सकते हैं अपने आप कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है, ठीक है। तो ऐसे करके यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग कर लेंगे और यहाँ पे कोई आवाज़ भी नहीं आएगी और कॉल हैज़ बीन रिकॉर्डेड इस टाइप की, और यहाँ पे क्लिक करके इसको सुन लेंगे या फिर अपने फाइल मैनेजर से। तो इस टाइप से आप दोनों डायलर्स में कॉल रिकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। टर्न ऑफ करना है तो इसी के लिए पहले आपने जो ऑप्शन ऑन किया था उसको टर्न ऑफ कर लेंगे। अब उसमें तो पता है शायद आपको, इसमें मैं आपको बता देती हूँ। कॉल रिकॉर्डिंग को डोंट कॉल रिकॉर्ड ऑटोमेटिकली कर लेंगे। अब कोई भी कॉल रिकॉर्ड नहीं होगी। अब चलो ये भी बता ही देती हूँ मैं आपको। इस वाले डायलर में जाएंगे, अगर ये डायलर यूज़ कर रहे हैं तो इसका भी कॉल रिकॉर्डिंग हम यहाँ से बंद कर देंगे। आ, ये रहा ऑप्शन, सॉरी इसको ऑप्शन को नहीं बंद करना है, यहाँ से नंबर बंद कर देना है और कट कर देंगे। तो ये ऑप्शन भी आपका बंद रहेगा। अब यहाँ पे कोई कॉल रिकॉर्ड करोगे तो नहीं होगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।